छत्तीसगढ़ के मुख्यमंत्री vishnu deo sai लगातार Odisha का दौरा कर रहे हैं। लोकसभा चुनाव और विधानसभा चुनाव में भाजपा प्रत्याशी को जिताने के लिए पूरी ताकत लगा रहे हैं। 40 डिग्री टेम्परेचर आज हम संबलपुर में हैं, बात करेंगे मुख्यमंत्री जी से। आ, क्या माहौल लग रहा है? 40 डिग्री टेम्परेचर में भी बहुत भीड़ आई है।
बहुत अच्छा माहौल है। मेरा आज छठवां दिन है Odisha के अंदर में और छः दिन में मैं कई लोकसभा और कई विधानसभा में गया हूँ और सभी जगह इसी तरह से जनसैलाब देखने को मिला है और उत्साह देखने को मिला है। हम पूरे विश्वास के साथ कह सकते हैं कि इस बार यहाँ 25 साल से जो BJD की सरकार, नवीन पटनायक की सरकार चल रही है, यहाँ की जनता उखाड़ के फेंकेगी और यहाँ का अधिकांश लोकसभा सीट भी, क्योंकि सब नरेंद्र मोदी जी को तीसरी बार प्रधानमंत्री के रूप में देखना चाहते हैं, इसे अधिकांश लोकसभा की सीट भी भारतीय जनता पार्टी जीतेगी।
गांधी को ट्वीट करके आपने जवाब दिया है कि गलत बयानी नहीं करें, चावल का मामला था।
अब देखिए, लोगों को तो जो लिख पढ़ के दे देते हैं इनके लोग, उसी को मीडिया में बोल देते हैं, वास्तविकता पता करते नहीं हैं, बाद में उनकी जग हंसाई होती है। तो उनको पहले इतने बड़े नेता हैं तो उनको वास्तविकता का पता करके ही कोई बयान देना चाहिए।
पूर्व मुख्यमंत्री भूपेश बघेल बोल रहे हैं कि राहुल गांधी को प्राइम मिनिस्टर बनाने के लिए वोट करिए।
ख्याली पुलाव पकाते रहें, कुछ होना है नहीं। इस बार और ज़्यादा दुर्गति Congress की होने वाली है। पहले लोकसभा में लोग नेता प्रतिपक्ष बनने तक की सीट नहीं जीत पाते हैं, वो तो भारतीय जनता पार्टी मोदी जी की दरियादिली 14 से 19 में भी ये लोग 54 सीट भी नहीं जीत पाए थे। नेता प्रतिपक्ष इनका नहीं बन रहा था, लेकिन मोदी जी दरियादिली दिखाए और खड़गे जी को नेता प्रतिपक्ष बना दिए थे। इस बार वो भी स्थिति इनकी नहीं रहेगी।
तो आप देखिए, मुख्यमंत्री vishnu deo sai का कहना है कि इस बार चुनाव में, लोकसभा चुनाव में Congress को कड़ी टक्कर मिल रही है और मोदी जी दरिया दिली दिखा रहे हैं। वीडियो जर्नलिस्ट मुकेश के साथ मृगेंद्र पांडे, संबलपुर।